सुबह खाली पेट दो चीज दूध के साथ, पिंडलियों में ऐंठन, हड्डियों व आँखों की कमजोरी, खून की कमी, Weakness और हार्ट अटैक आपको जिंदगी में कभी नहीं होगा। दोस्तों, जो इंसान घुटनों और जोड़ों के दर्द के कारण चल नहीं सकता था, वो भी इसे पीकर दौड़ने लगेगा। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमत्कारी nuskhe को बनाकर दिखाएंगे। दोस्तों इस nuskhe का प्रयोग करके आप अपने शरीर की हर तरह की कमजोरी का बिल्कुल जड़ से इलाज कर सकते हैं। दोस्तों चाहे वो कमजोरी आपके शरीर के किसी भी हिस्से में हो, आपके शरीर की हर तरह की कमजोरी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। और आपने करना क्या है, सिर्फ सुबह खाली पेट दो चीजों को दूध के साथ मिलाकर सेवन करना है। दोस्तों क्या आपके शरीर की हड्डियां कमजोर हैं या फिर आपको घुटनों व जोड़ों के दर्द की समस्या है या आपके घुटनों के अंदर ग्रीस यानी कि लुब्रिकेंट कम होने की समस्या है और आपको डॉक्टर ने घुटने बदलवाने के लिए बोल दिया है, तो दोस्तों आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आप बस ये दो चीजें सुबह खाली पेट लगातार सात दिन तक दूध में मिलाकर पीजिए और आपको इससे चमत्कारी रिजल्ट दिखाई देंगे। दोस्तों आपके शरीर की हड्डियों की कमजोरी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी, क्योंकि ये नुस्खा कैल्शियम का खजाना है और आपके शरीर की कैल्शियम की कमी का इलाज करता है, जिससे आपकी हड्डियां मजबूत बन जाती हैं और आपको जोड़ों व घुटनों के दर्द की समस्या नहीं होती और आपके घुटने बदलवाने की आपको आवश्यकता नहीं पड़ती। दोस्तों यदि आपकी पिंडलियों में ऐंठन रहती है तो दोस्तों उसका भी ये रामबाण इलाज है। दोस्तों क्या आपकी आंखों की रोशनी कमजोर है और आप अपनी आंखों की रोशनी को बढ़ाना चाहते हैं, आंखों से इस चश्मे को उतारना चाहते हैं, तो दोस्तों तब भी यह नुस्खा आपके लिए एक वरदान की तरह काम करेगा और आपकी आंखों की रोशनी को बढ़ाकर आपकी आंखों से चश्मे को हमेशा हमेशा के लिए हटाने का काम करेगा। वैसे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यदि आप किसी भी बीमारी के लिए दवा लेना चाहते हैं तो इस वीडियो में जो नंबर आप देख रहे हैं उस नंबर पर कॉल करके आप अपने घर पर ही दवा मंगा सकते हैं। दोस्तों क्या आपके शरीर के अंदर खून की कमी है या आपके शरीर का खून गाढ़ा है या फिर आपके शरीर के खून में गंदगी है, तो दोस्तों इन तीनों ही समस्याओं का ये रामबाण इलाज है। आपके शरीर में खून की कमी का इलाज करता है, जिससे कि आपको खून की कमी के कारण होने वाले रोग नहीं होते। दोस्तों आपके शरीर के खून की गंदगी को साफ करने का काम करता है। दोस्तों आपके खून को गाढ़ा होने से बचाता है, आपके खून को पतला करने का काम करता है। इस खून के गाढ़ा होने के कारण भी हमें बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। दोस्तों क्या आपके शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल बहुत अधिक बढ़ा हुआ है और आप अपने कोलेस्ट्रॉल लेवल को सही करना चाहते हैं, जिससे कि आपको ना तो कभी heartblockage आए और ना ही आपको हार्ट अटैक का सामना करना पड़े, तो दोस्तों ये नुस्खा उसमें भी आपके लिए एक वरदान की तरह काम करेगा और आपकी इस समस्या का बिल्कुल जड़ से इलाज करेगा, जिससे कि आपको ना तो कभी बैड कोलेस्ट्रॉल की समस्या आएगी, ना heartblockage की समस्या होगी और ना ही आपको हार्ट अटैक के आने का डर रहेगा। ये आपके दिल की बीमारियों का इलाज करेगा। दोस्तों, इसके साथ में आपके चेहरे की सुंदरता को बढ़ाने में भी बहुत अधिक कारगर है। दोस्तों, आपको 50 की उम्र में 20 का दिखाई देगा, ऐसा बना देगा आपके चेहरे को, आपके चेहरे पर इतना ग्लो आ जाएगा, इतना चमत्कारी नुस्खा है। और दोस्तों, इस nuskhe की जो आवश्यक सामग्री है वो है, पहली है अखरोट और दूसरी kishmish. दोस्तों, ये दोनों ही सामग्री आपको अपने घर पर मिल जाएंगी। तो चलिए आपको बताते हैं कि इसको बनाना कैसे है। दोस्तों, आपने क्या करना है, एक गिलास दूध को लेकर आग पर उबलने के लिए रखना है। अब आपने क्या करना है, रात को सोते समय अखरोट और kishmish को रात को पानी में भिगोकर रख देना और सुबह इन दोनों को पानी से निकालकर अच्छी तरह धोकर साफ करके इस दूध में उबालकर आपने इनका सेवन करना है। अखरोट आप ले सकते हैं दो से तीन और kishmish ले सकते हैं आप पांच से सात, यानी कि अपने अकॉर्डिंग, जैसे कितने पर्सन के लिए आपने बनाना है उसके अकॉर्डिंग आप इसको ले सकते हैं। तो आपने सुबह दूध में उबालकर इनको पीना है, अच्छी तरह कूट कर इनको बारीक करके इनको दूध में उबालकर आपने इनका सेवन करना है और ये काम करना है आपने सुबह खाली पेट। और आपने दूध को तब तक उबालना है जब तक कि आपने एक गिलास लिया था और वो आधे गिलास तक न रह जाए। तो दोस्तों, आप इस nuskhe का आज से ही सेवन शुरू कर दीजिए और अपने पूरे शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी SUBSCRIBE कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।